Hello friends, welcome to champion Guruji. Friends, आज की इस वीडियो में लोग इस तरह के क्वेश्चन जिसमें अधिकतर स्टूडेंट गलतियां करते हैं, इसे बहुत ही शानदार फार्मूला के मदद से चुटकियों में सॉल्व करने का सबसे बेहतरीन तरीका देखेंगे। तो दोस्तों आप जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और ध्यान से सीखते रहिए। तो दोस्तों यहाँ पर पहला क्वेश्चन है कि यदि चार आदमी पाँच दिन में बीस खिलौने बनाते हैं तो सात आदमी दस दिन में कितने खिलौने बनाएंगे, यह हमको निकालना है, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह का कोई भी क्वेश्चन रहेगा तो इसे सबसे आसान तरीका से बनाने के लिए आपको एक फार्मूला याद रखना है। वह फार्मूला होता है M D H by W, ठीक है, यानी M D H by W और इसमें सभी के साथ गुना का चिन्ह लगा हुआ है, ठीक है। इसी फार्मूला को आपको याद रखना है और इससे ही आप इसे आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर एम का मतलब है मैन यानी आदमी, और डी का मतलब है दिन, और एच का मतलब है आवर यानी समय जो दिया रहेगा वह घंटा में दिया रहेगा, और डब्लू का मतलब है वर्क यानी कोई भी काम रहेगा, जैसे यहाँ पर खिलौना बनाने का काम हो रहा है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर पढ़ेंगे क्वेश्चन को, यदि चार आदमी पाँच दिन में बीस खिलौने बनाते हैं तो यहाँ पर आदमी की संख्या कितना है, तो चार है, तो इस एम के जगह पर क्या रख देंगे, तो चार रख देंगे और गुना का चिन्ह लगाएंगे क्योंकि इसके बीच गुना का चिन्ह लगा हुआ है। और देखिए यहाँ पर डी यानी डेज यानी दिन दिया हुआ है कितना, तो पाँच दिन दिया हुआ है, तो इस डी के जगह पर पाँच रख देंगे। और उसके बाद देखिए यहाँ पर एच का मतलब है आवर यानी जो समय दिया रहेगा वह घंटा में, तो इस क्वेश्चन में देखिए कहीं भी समय घंटा में नहीं दिया हुआ है, ठीक है, तो इसको ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है। अब बटा यहाँ पर लगाएंगे और देखिए डब्लू यानी वर्क, जो भी काम है यहाँ पर कौन सा काम हो रहा है, तो यहाँ पर बीस खिलौना बनाने का काम हो रहा है, तो इस डब्लू के जगह पर क्या रख देंगे, तो बटा में यहाँ पर बीस रख देंगे। अब देखिए फिर से यहाँ पर बराबर लिखेंगे और उसके बाद देखिए यहाँ पर सात आदमी है, तो फिर से क्या करेंगे, इस एम के जगह पर यहाँ पर सात लिखेंगे और गुना, और डी यानी डेज कितना है, तो दस दिन दिया हुआ है, तो इस डी के जगह पर दस लिखेंगे और बटा। अब देखिए यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कितने खिलौने बनाएंगे सात आदमी दस दिन में, तो देखिए यहाँ पर डब्लू के जगह पर लिखना होगा, तो डब्लू के जगह पर हमको पता नहीं है, यही हमको मालूम करना है, तो इसके जगह पर हम क्या लिख देंगे, तो कुछ भी एक्स वाई जेड कुछ भी मान लेंगे और इसका हम मान निकाल लेंगे, ठीक है। तो देखिए इसका मान कैसे निकलेगा, तो यहाँ पर आप तिरछा गुना कर लेंगे तो आसानी से निकल जाएगा। तो देखिए तिरछा गुना करेंगे तो यहाँ पर देखिए इस एक से इस चार गुने पाँच में गुना करेंगे और इस बीस से इसमें गुना करेंगे, ठीक है। तो देखिए गुना करेंगे तो एक्स गुना यहाँ पर चार गुना पाँच आ जाएगा बराबर। अब देखिए इसका गुना करेंगे तो बीस गुने सात और गुने दस आ जाएगा। और इस एक्स का मान निकालना है तो कैसे निकलेगा, तो एक्स को बराबर के इसी साइड रख लेंगे और यहाँ पर जो चार और पाँच एक्स के साथ गुना में है इसको बराबर के इस साइड भेज देंगे। तो देखिए सबसे पहले इसको ऐसे ही लिख लेते हैं बीस गुने सात गुने दस और इसको बराबर के इस साइड भेजेंगे तो क्या आ जाएगा, तो भाग में आ जाएगा। तो देखिए भाग में यहाँ पर चार और गुने पाँच लिख देंगे और यहाँ पर कटने वाला है तो आसानी से काट लेंगे। तो देखिए कट जाएगा यहाँ पर चार से या बीस, चार पच्चीस बीस, पाँच बार में कट जाएगा। उसके बाद देखिए यह पाँच से या दस दो बार में कट जाएगा और यहाँ पर जो भी बच गया अब उसे गुना कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर पाँच और सात यहाँ पर दो बचा हुआ है तो इसे गुना करेंगे। तो देखिए सात में पाँच से गुना करेंगे तो सात बचे पैंतीस और पैंतीस में दो से गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो सत्तर आ जाएगा। यानी देखिए यहाँ पर आपका निकल कर आ गया है कि यदि चार आदमी पाँच दिन में बीस खिलौने बनाएंगे तो सात आदमी दस दिन में कितने खिलौने बनाएंगे, तो सत्तर खिलौने बनाएंगे। ठीक है, तो दोस्तों आशा करते हैं यह क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। तो चलिए देखते हैं एक सेकेंड टाइप का क्वेश्चन। तो दोस्तों यहाँ पर सेकेंड क्वेश्चन है कि यदि तीन बंदर पाँच दिन में नब्बे केले खाते हैं तो चार बंदर पंद्रह दिन में कितने केले खाएंगे, यह निकालना है। ठीक है, तो इसके लिए भी वही फार्मूला लगाएंगे M D H by W. ठीक है, देखिए यहाँ पर एम मतलब मैन होता है, लेकिन देखिए यहाँ पर आदमी कहीं भी नहीं दिया हुआ है, तो इस एम के जगह पर आप याद रखिएगा, इस एम के जगह पर अगर क्वेश्चन में आदमी रहेगा तो आदमी की संख्या लिखेंगे, या कोई भी जीव रहेगा तो उसका ही संख्या इसके एम के जगह पर लिखना है। तो देखिए यहाँ पर एम के जगह पर क्या लिखेंगे, तो यहाँ पर देखिए एक जीव दिया गया है बंदर, तीन बंदर दिया हुआ है, तो इस एम के जगह पर यहाँ पर तीन लिख देंगे और गुना। उसके बाद देखिए डी यानी डेज यहाँ पर कितना है, तो पाँच दिन दिया हुआ है, तो इस डी के जगह पर पाँच लिख देंगे। और एच का मतलब इसमें कहीं भी नहीं दिया हुआ है, यानी घंटा यहाँ समय नहीं दिया हुआ है, तो इसके जगह पर कुछ भी नहीं लिखेंगे। और बटा यहाँ पर देखिए डब्लू है, डब्लू यानी वर्क, तो यहाँ पर कौन सा काम हो रहा है, तो यहाँ पर काम हो रहा है केला खाने का, किसके द्वारा, तो बंदर द्वारा केला खाने का काम हो रहा है, तो इसके डब्लू के जगह पर क्या लिखेंगे, तो नब्बे केला खाया जा रहा है, तो यहाँ पर डब्लू के जगह पर नब्बे लिख देंगे और बराबर। उसके बाद देखिए फिर से यहाँ पर क्या करेंगे, तो इसी फार्मूला को इस साइड भी लगाएंगे। तो देखिए एम, एम के जगह पर क्या लिखेंगे, तो यहाँ पर बंदर की संख्या दिया हुआ है चार, तो इस एम के जगह पर चार लिखेंगे और गुना डी कितना है, दिन दिया हुआ है पंद्रह दिन, तो इस डी के जगह पर पंद्रह लिखेंगे और इस एच के जगह पर कुछ भी नहीं लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर समय नहीं दिया हुआ है घंटा में, अगर दिया हुआ रहता तो यहाँ पर एच के जगह पर लिखते, लेकिन क्वेश्चन में दिया ही नहीं है। तो देखिए अब बटन लिखेंगे और यहाँ पर डब्लू, यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कितने केले खाएंगे, यानी यहाँ पर कितना काम होगा वह यहाँ पर मालूम करना है। तो इस डब्लू के जगह पर हम कुछ भी मान लेंगे एक्स वाई जेड, तो एक्स ही मान लेते हैं। अब इस एक्स का मान निकाल लेंगे, तो देखिए तिरछा गुना करेंगे, यानी इस एक्स से इसमें गुना करेंगे और नब्बे से इस चार गुने पंद्रह में गुना करेंगे।
तो देखिए गुना करेंगे तो क्या आ जाएगा, तो देखिए यहाँ पर गुना कर लेते हैं, एक से गुना करेंगे तो एक्स गुना तीन गुना पाँच आ जाएगा बराबर नब्बे से गुना करेंगे तो नब्बे गुना चार गुने पंद्रह आ जाएगा। और देखिए एक्स का मान निकालना है तो कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले इसको लिख लेंगे नब्बे गुने चार गुने पंद्रह, और देखिए एक्स के साथ यह तीन गुने पाँच गुना में है तो बराबर के इस साइड भेजेंगे तो क्या आ जाएगा, तो भाग में हो जाएगा, यानी भाग में लिखेंगे तीन गुने पाँच लिखेंगे। अब कटने वाला है तो काट देंगे, तो देखिए यह पाँच से कट जाएगा, पाँच तिया पंद्रह, और तीन से यह कट जाएगा, तीन तिया नौ, और एक जीरो यहाँ पर बैठ जाएगा, यानी तीस बार में कट जाएगा। तो देखिए यहाँ पर क्या बच गया है, तो तीस बच गया है, चार बच गया है और तीन बच गया है। तो इसे गुना कर लेंगे, तो देखिए चार से तीन में गुना करेंगे तो चार तिया बारह आ जाएगा, और बारह से तीन में गुना करेंगे तो बारह तिया छत्तीस आ जाएगा, और एक जीरो यहाँ पर है तो एक जीरो को यहाँ पर बैठा देंगे। यानी देखिए आपका यहाँ पर निकल कर आ गया है कि यदि तीन बंदर पाँच दिन में नब्बे केले खाते हैं तो चार बंदर पंद्रह दिन में कितने केले खाएंगे, तो तीन सौ साठ केले खाएंगे, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप इस तरीके के क्वेश्चन को बहुत ही आसान तरीके से इस फार्मूला की मदद से सॉल्व कर सकते हैं। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको रेगुलर मिलती रहे।